हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा ट्वेल्थ क्लास की NCERT के पहले चैप्टर से। NEET Exam में पिछले सालों में कौन से क्वेश्चंस आए हैं। इस वीडियो में हम हर एक क्वेश्चन को PROOF के साथ देखेंगे कि वो क्वेश्चन NCERT में किस जगह से लिया गया है। चलिए हम क्वेश्चंस को देखना स्टार्ट करते हैं।
इस चैप्टर का जो पहला क्वेश्चन है वो नीट 2020 में जो री एग्जाम हुआ था कोविड की वजह से कुछ बच्चों का, वहाँ से ये क्वेश्चन आया है। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि एक ऐसी स्पेसीज इनमें से बताओ जो इंडिया में इंट्रोड्यूस तो करी गई थी ऑर्नामेंटेशन। ऑर्नामेंटेशन का मतलब यहाँ पर लिया गया है कि उसकी फूलों की सुंदरता या उसकी जो पत्तियाँ हैं वो सुंदर होती हैं, उस वजह से हमारे देश में उसको इंट्रोड्यूस किया गया, लेकिन वो हमारे देश के लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक साबित हो गई। इस क्वेश्चन में ये पूछा गया है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए, इकॉर्निया क्रेसिपिस। तो इस क्वेश्चन को अगर हम NCERT में जाकर देखेंगे तो आपको इसी चैप्टर में पेज नंबर 8 पर जब आप जाएंगे तो आपको यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ दिखेगा कि the terror of Bengal, this is nothing but the aquatic plant water hyacinth. तो यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है। फिर इन्होंने एंड में एक लाइन लिखी है, it is interesting to know that this plant was introduced in India because of its beautiful flowers and shape of leaves. ठीक है, तो इंडिया में इसीलिए इसको इंट्रोड्यूस किया गया था, लेकिन ये खतरनाक साबित हो गई थी। क्यों? क्योंकि ये ऑक्सीजन को ड्रेन कर ले रही थी, ठीक है, वाटर से। और इस क्वेश्चन का डिटेल्ड जो आपको एक्सप्लेनेशन मिलेगा वो चैप्टर नंबर 13 और 14 में मिलेगा। और वाटर हाइसिंथ को ही इकॉर्निया क्रेसिपिस कहते हैं, वो हमें NCERT में पेज नंबर 265 पर जाकर मिलेगा। 265 पर जब आप देखेंगे तो यहाँ क्लियरली लिखा हुआ है वाटर हाइसिंथ तो ब्रैकेट में इकॉर्निया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 2। तो इस क्वेश्चन में बोला गया है जो वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल होते हैं अगेव में उनको क्या कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर ए, बुलविल। जब आप NCERT में पेज नंबर 7 पर जाएंगे, पेज नंबर 7 पर आपको यहाँ पर जो फिगर 1.4, ये क्वेश्चन बिल्कुल आपके फिगर से आया है, इस डायग्राम से आया है। ये NCERT में कहीं भी उन्होंने लाइन वगैरह नहीं दी है, डायरेक्ट सिर्फ और सिर्फ ये क्वेश्चन आपको इसी पेज से और इसी डायग्राम से मिलेगा। यहाँ सी वाले ऑप्शन में क्लियरली लिखा हुआ है बुलविल ऑफ एगेव। तो इस क्वेश्चन का आंसर यहीं से लिया गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3। इसमें बोला गया है कि कुछ प्लांट्स में होता क्या है कि जो फीमेल गैमीट्स होते हैं वो डेवलप हो जाते हैं एम्ब्रियो में। कहने का मतलब फर्टिलाइजेशन हुआ नहीं और बिना फर्टिलाइजेशन के ही जो फीमेल गैमीट होता है वो एम्ब्रियो में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस फिनोमेना को क्या कहा जाता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी, पार्थेनोजेनेसिस। तो इस क्वेश्चन के आंसर के लिए आप NCERT में पेज नंबर 14 पर जाना पड़ेगा और पेज नंबर 14 पर देखो ये लाइन लिखी हुई है, the female gamete undergoes development to form new organism without fertilization, this phenomena is called parthenogenesis. ठीक है, तो इस क्वेश्चन को यहाँ से लिया गया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, offset are produced by. ठीक है, तो इस क्वेश्चन के आंसर के लिए आपको NCERT में जाना पड़ेगा। यहाँ पर देखो क्लियरली लिखा हुआ है a haploid parent produces gamete by mitotic division. और बाकी उन्होंने लिख दिया कि अगर इसका आपको डिटेल्ड में देखना है तो आप इलेवेंथ क्लास के चैप्टर नंबर थ्री में जाइएगा। तो होता क्या है कि जो हैप्लॉइड organism है उनके अंदर क्या होता है, माइटोसिस होता है। क्योंकि अगर मान लीजिए हैप्लॉइड होगा और अगर उसमें मियोसिस हो जाती है तो फिर आपको पता है कि मियोसिस क्या होती है, रिडक्शनल डिवीजन होता है। और फिर उसकी प्लॉइडी मान लीजिए एन है तो एन से एन बाई टू थोड़े हो जाएगी। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का आंसर माइटोसिस रहेगा। और ऑफसेट क्या होता है, एक वेजिटेटिव पार्ट है प्लांट का, तो किसके द्वारा ये फॉर्म्ड होगा, जब ये हैप्लॉइड है, ऑफसेट जो होता है इसकी प्लॉइडी होती है हैप्लॉइड, जब ये हैप्लॉइड है तो इसमें क्या होगा, माइटोसिस। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो इस क्वेश्चन में बोला गया है कि ऐसा कौन सा प्लांट है जो अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक बार फ्लावर देती है, कहने का मतलब एक बार उस पर फूल आते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा answer number A, bamboo species. जब आप NCERT में पेज नंबर नाइन पर जाएंगे तो पेज नंबर नाइन पर आपको यहाँ देखिए क्लियरली लिखा हुआ है, some of them such as bamboo species flower only once in their life. ठीक है, तो ये अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक बार इनमें फूल आता है, वो भी लगभग पचास से सौ साल की जब उनकी पेड़ की प्लांट की एज हो जाती है उसके बाद। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला गया है special feature about Strobilanthes kunthiana, जिसको हम नीला कुरंजी बोलते हैं, तो ये फूल कितने दिनों बाद देता है। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी, ट्वेल्व ईयर्स। जब आप NCERT में जाएंगे पेज नंबर नाइन पर, पेज नंबर नाइन पर आपको देखो देखने को मिलेगा, तो इसमें आपको देखने को मिलेगा another plant Strobilanthes kunthiana Neela Kurinji flowers of once in twelve years. ठीक है, तो ये बारह साल में एक बार फूल देता है लगभग। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन। इसमें, इसमें आपसे नॉट करेक्टली मैच्ड, मतलब इसमें आपको जो गलत ऑप्शन है वो बताना है। तो इसमें आप सबसे पहले ही देखिए इसमें लिखा है स्टोलॉन्स और एग्जाम्पल क्या लिखा है एगेव। आपको एक क्वेश्चन पीछे भी आया था, एगेव में क्या होता है, बुलविल्स होते हैं। ठीक है, वेजिटेटिव प्रोपिगल्स होते हैं इसके बुलविल होते हैं। इस क्वेश्चन के आंसर के लिए आपको NCERT में पेज नंबर सेवन पर और इस डायग्राम में जाना पड़ेगा। डायग्राम में देखिए बुलविल ऑफ एगेव, तो वह तो हमारे इस क्वेश्चन में जो रॉन्ग मैच है हमारा तो वो ए ऑप्शन ही हो गया। ए ऑप्शन में लिखा हुआ है स्टोलॉन्स और जबकि होते क्या है एगेव में बुलबिल। तो इस तरीके से आंसर हमारा हो जाएगा आंसर नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight. Question number eight में बोला गया है कि इन ऑप्शन में से ऐसा कौन सा जो रिप्रोडक्शन का मेथड है जिसमें जो नए जेनेटिक कॉम्बिनेशन बनते हैं और जो वेरिएशन कराने का कार्य करते हैं। वेरिएशन मतलब कुछ ना कुछ उसमें बदलाव आता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा answer number A, sexual reproduction. इस क्वेश्चन के आंसर के लिए आपको इसी पेज पर तो इस क्वेश्चन के आंसर के लिए आपको इसी चैप्टर में पेज नंबर 5 पर जाना पड़ेगा। पेज नंबर 5 पर लिखा हुआ है reproduction enables the continuity of species generation, generation after generation. You will study later in chapter 5। कौन से चैप्टर में? मेंडल वाले चैप्टर में। Principle of inheritance and variation, how genetic variation is created and inherited during reproduction. ठीक है, तो ये एक तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर आपको मिलेगा चैप्टर नंबर 5 जो Reproduction वाला है। और आपको भी पता है कि सेक्सुअल Reproduction में अलग-अलग जगह से गैमीट्स आते हैं तब फ्यूजन होता है, तो इसी वजह से इनमें ही वेरिएशन का चांस होता है। ठीक है, क्योंकि अलग-अलग पेरेंट रहते हैं तो अलग-अलग पेरेंट से मिलकर ही ऑफ स्प्रिंग बनता है, तो इस वजह से उनमें वेरिएशन का चांस रहता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें भी आपसे रॉन्ग पूछा गया है कि नॉट करेक्ट, इनमें से कौन सा गलत है। ठीक है, तो पहला ऑप्शन देखिए, potato banana and ginger the plantlets arise from the internodes. तो इस क्वेश्चन के आंसर के लिए आपको जाना पड़ेगा NCERT में पेज नंबर 8 पर, और पेज नंबर 8 पर क्लियरली यहाँ पर नोट्स लिखा हुआ है। ठीक है, जब आप इसको पूरा पढ़ेंगे, how plant like potato, sugar cane, banana, ginger, dahlia are cultivated, तो ये जब, जब सब आप इसको पूरा पढ़ेंगे तो यहाँ पर इंटर नोट से नहीं नोट से होता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा रॉन्ग जो मैच है हमारा पहला वाला ही ऑप्शन हो जाएगा, in potato, banana and ginger the plantlets arise from the nodes. तो इस जगह पर ये गलत है लिखा हुआ, तो इस तरीके से हमारा आंसर, आंसर नंबर ए हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10। नंबर 10 में आपको मैच कराने हैं। क्वेश्चन में सबसे पहला लिखा हुआ है पिस्टिल फ्यूज्ड टुगेदर, इसको बोला जाता है सिनकार्पस। इसके लिए जब आप NCERT में एक तो मॉर्फोलॉजी वाले चैप्टर में भी देख सकते हैं, वरना आप ट्वेल्थ क्लास की NCERT में पेज नंबर 24 पर जाएंगे तो यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है पिस्टिल मे बी फ्यूज्ड टुगेदर, इसको बोला जाता है सिनकार्पस। इसके अलावा दूसरा ऑप्शन आपका दिया हुआ है, दूसरा ऑप्शन इन्होंने दिया है फॉर्मेशन ऑफ गैमीट्स। तो फॉर्मेशन ऑफ गैमीट्स को गैमीटोजेनेसिस बोला जाता है। इसके लिए जब आप NCERT में पेज नंबर 10 पर जाएंगे तो यहाँ पर लिखा है gametogenesis refers to the process of formation of two types of gamete, male and female. ठीक है, तो pro-, process of formation of gametes को गैमीटोजेनेसिस। तो इस क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर डी देखिए, यूनिसेक्सुअल फीमेल फ्लावर। तो यूनिसेक्सुअल फीमेल फ्लावर को क्या बोला जाता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है मैच है पिस्टिलेट। तो इसके लिए जब आप NCERT में पेज नंबर 11 पर जाएंगे तो आपको पेज नंबर 11 पर क्लियरली देखने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ क्लियरली लिखा है यूनिसेक्सुअल मेल फ्लावर को स्टेमिनेट और जबकि यूनिसेक्सुअल फीमेल को पिस्टिलेट बोला जाता है। तो इस तरीके से इसका एक मैच हमें और मिल, टिल फ्यूज्ड टुगेदर का आंसर हो गया सिनकार्पस, फॉर्मेशन ऑफ गैमीट का गैमीटोजेनेसिस, यूनिसेक्सुअल फीमेल फ्लावर का हमें मिल गया पिस्टिलेट, हाइपी ऑफ हायर एस्कोमाइसिटीज क्या होता है डाइकैरियोटिक। और इस क्वेश्चन का भी आंसर आपको चैप्टर नंबर 2 11th क्लास की NCERT में चैप्टर नंबर 2 में मिल जाएगा देखने को, डाइकैरियोटिक। ठीक है, ये आपको दिख रहा होगा इस जगह डाइकैरियोटिक लिखा है। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर हो गया आंसर नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 11।
क्वेश्चन नंबर 11 में आप देखिए, in ginger vegetative propagation occur through, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी, राइजोम। जब आप NCERT में पेज नंबर 7 पर जाएंगे और यहाँ पर जब डायग्राम में देखेंगे, पेज नंबर 7 पर जब आप डायग्राम में देखेंगे तो डायग्राम में क्लियरली लिखा है राइजोम ऑफ जिंजर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 में बोला गया है which one of the following pair, pairs is not correctly matched, मतलब यहाँ भी गलत पूछा गया है कि कौन सा गलत है।
क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर हो जाएगा answer number B, binary fission. इस क्वेश्चन के ऑप्शन नंबर ए में आप बिल्कुल कंफ्यूज मत होना कि राइजोम का जगह जगह जिंजर दे रखा है लेकिन यहाँ पे दे दिया बनाना, तो आपको लगे ये ऑप्शन गलत है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ये ऑप्शन एकदम करेक्ट है, बनाना में भी राइजोम होता है। देखिए NCERT में कितनी चालाकी से एक छुपा कर इस बात को लिखा गया है, बनाना और राइजोम वाली बात को इन्होंने पेज नंबर 8 पर यहाँ पर दे रखा है। देखो, are you aware how plants like potato, sugar cane, banana, ginger, dahlia are cultivated. तो इन्होंने इस तरीके से यहाँ से आपसे ही क्वेश्चन कर लिया है कि पोटैटो हो गया, शुगर केन हो गया, बनाना हो गया, जिंजर हो गया, डहलिया हो गया, ये सब कैसे कल्टीवेट किए जाते हैं। इन्होंने आगे बोला है have you seen small plants emerging from the what's called eye of potato tuber from the rhizome of banana. देखिए ये दिया है from the rhizome of banana and ginger. तो इन्होंने क्लियरली यहाँ पे बताया है कि राइजोम जो होता है किसमें है, बनाना में है और किसमें है, जिंजर में है। तो इस तरीके से ये वाला ऑप्शन एकदम सही है, आप इस पर कंफ्यूज मत होना। ई आर टी में आप पेज नंबर 6 पर देखेंगे तो बाइनरी फिजन में लिखा है अमीबा एंड पैरामीशियम। इसके अलावा जो सारगैसम होता है वो एल्गी के अंदर फियोफाइसी में आता है, ब्राउन एल्गी में आता है। तो यहाँ क्लियरली लिखा हुआ है kingdom fungi and simple plant such as algae reproduce special asexual reproductive structure, जिनको स्ट्रक्चर को क्या कहा जाता है, जूस्पोर। इसके अलावा इस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन 11th क्लास में जब आप चैप्टर नंबर 3 में एल्गी में जाएंगे वहां पर मिलेगा। तो यहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है एल्गी के अंदर वेजिटेटिव, असेक्सुअल, सेक्सुअल सब मेथड है। तो असेक्सुअल में लिखा है किसके द्वारा है, मेनली जूस्पोर के द्वारा। और जब आप फियोफाइसी के अंदर जाकर देखेंगे तो फियोफाइसी में यहाँ क्लियरली लिखा हुआ है कि asexual reproduction in most brown algae biflagellate zoospore.
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 में आपसे बोला गया है कि इनमें से जो एक प्लांट होता है जिसको चारा बोलो या कारा बोलो, तो इसमें से कौन सा रॉन्ग है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा answer number D, upper antheridium and lower oogonium. जबकि होता इसका उल्टा है, कारा प्लांट में जो उगोनियम है वो ऊपर साइड होते हैं और एंथ्रीडियम, एंथ्रीडियम का कहने का मतलब है मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जो होते हैं वो नीचे की तरफ होते हैं और जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होते हैं जिनको उगोनियम बोला जाता है वो ऊपर की तरफ होते हैं। तो इस क्वेश्चन के आंसर के लिए आपको NCERT में पेज नंबर 12 पर जाना पड़ेगा। और यहाँ पर आप देखिए ये क्वेश्चन जो है बिल्कुल डायग्राम से लिया गया है, NCERT में कहीं भी ये कोई लाइन नहीं दी गई है। यहाँ डायग्राम में क्लियरली लिखा हुआ है ऊगोनियम फीमेल सेक्स ऑर्गन है और कहाँ है वो ऊपर की साइड में है, और जबकि एंथ्रीडियम मेल सेक्स ऑर्गन कहाँ है, नीचे की साइड में है। एक चीज़ और, ऊगोनियम को निक्यूल बोला जाता है और एंथ्रीडियम को ग्लोब्यूल, तो ये भी आप ध्यान रखना, ये आप नोट कर लेना अपनी बुक में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14।
तो ये क्वेश्चन है मियोसिस टेक्स प्लेस इन, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा मियोसाइट, इसको ही मेगा स्पोर मदर सेल बोला जाता है। और NCERT में जब आप जाएंगे पेज नंबर 13 पर, तो यहाँ क्लियरली लाइन दी हुई है मियोसाइट गैमीट मदर सेल, ठीक है, तो अंडरगो मियोसिस, ठीक है, in diploid organism specialise cell called meiocyte, ठीक है ना। तो इस क्वेश्चन का आंसर यहाँ से मिल जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है मोनोइसियस प्लांट ऑफ कारा या चारा, जो भी आप पढ़ें, सो अकरेंस ऑफ। तो अभी आपको बताया था कि इनमें ऊगोनियम ऊपर की साइड होती है, एंथेरिडियम नीचे की तरफ होता है, और दोनों के दोनों किस पे होते हैं, सेम प्लांट पे, एक ही प्लांट पे ये दोनों की दोनों चीज़ें मिलती हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा answer number A, upper oogonium and lower antheridium on the same plant. फिर भी इस क्वेश्चन के आंसर के लिए आपको जाना पड़ेगा NCERT में पेज नंबर 12 पर, और ये क्लियरली आपको दिख गया ऊगोनियम ऊपर की तरफ है और एंथेरिडियम जो है नीचे की तरफ है। इसी के साथ हमारे नीट 2013 तक के सारे क्वेश्चंस खत्म होते हैं। हम इसके बाद नेक्स्ट चैप्टर देखेंगे ह्यूमन रिप्रोडक्शन। तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट जरूर करके बताइएगा कि हम अपनी वीडियो को और अच्छा कैसे कर सकें। इस वीडियो को हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। Thanks for watching.